नमस्कार दोस्तो टोटल खबरी चैनल पर आपका स्वागत है राम गोपाल वर्मा को तो आप जानते ही होंगे वे एक जानिमाने फिल्म मेकर है हालिया उनकी फिल्मों की तो चर्चा होती नहीं है लेकिन भी विवादों की वज़े से हमेसा चर्चा में बनी रहती है आज कल भी हर चर्चित मुद्दे पर उल्टे सीधे ट्वीट करते हुए नजलाती है लेकिन इस बार द्रोबदी मुर्मू पर ट्वीट करना उन्हें भारी पढ़ सकता है द्रोबदी मुर्मू होने वाले राष्टपती चुनाओं में बीजेपी की कैडिरेट है इन्ही के बारे में राम गोपल वर्मा ने कुछ ऐसा ट्वीट किया कि पुलीस में उनके खिलाब सिकायत भी दर्ज करा दी गई है राम गोपल वर्मा ने अपने ट्वीट में लिखा कि अगर द्रोबदी राष्टपती है तो पांडव कौन है और उससे भी ज़्यादा जरूरी ये है कि कौरव कौन है उनके इस तरह से ट्वीट करने के बाद लोगों ने उन्हें नेसाने पर ले लिया सोचल मीडिया पर पबलिक वर्मा की जम कर क्लास लगा रही है लोग उन्हें सकूनी और सिखंडी बता रहे है मामला यही नहीं धमान इस ट्वीट के बाद भाजपा नेता गुड़ू रेडियो टी नदेसवर गोड़ ने हैदराबाद के एबिट्स पुलिस इस्टेशन में राम गोपाल वर्मा के खिलाब सिकायत दर्ज कराई है उन्होंने कहा है कि इस ट्वीट से राम कोपाल वर्मा ने एंडी की राष्ट पदिपद की उमिद्वाद दरोब्दी मूर्मो पर अपमांजनकर टिपड़ी की है पुलिस दिकायत के बाद राम कोपाल वर्मा ने इस पर सभाई भी दी और कहा कि यहाँ बात सिर्फ विरुदावास में कही गई थी कोई और इरादा नहीं था महा भारत में दरोब्दी मेरा पसंदिदा किरदार है लेकिन क्योंकि ये नाम बहुत रेयर है इसलिए मुझे इससे जुड़े सभी किरदारों की याद आई और मैंने ये बात जटाई मेरा मकसद किसी की भाउनाओं को ठेश पहुंचाने का बिलकुल नहीं था अब राम कोपल वर्मा ने तो सफ़ाई दे दी है लेकिन आगे क्या इन पर कारवाई होती है या फिर नहीं यहाँ आगे पता चलेगा अब इस वीडियो को यही पर विराम देंगे और मिलेगे अगले वीडियो में